आप सबका सुपर Concept Classes में स्वागत है और आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि Class 11 का रिजल्ट किस प्रकार से बनता है। सबसे पहले यहाँ पर मैं आप लोगों को कुछ मार्कशीट दिखाऊंगा, इसके बाद मैं आप लोगों को बताऊंगा कि Class 11 में आप लोगों को पास होने के लिए कितना नंबर लाना पड़ेगा। देखो भाई, आप लोगों का थ्योरी भी होता है और आप लोगों के स्कूल की तरफ से या फिर कॉलेज की तरफ से भी नंबर दिया जाता है। तो क्या हमारा दोनों नंबर ऐड होता है या फिर दोनों नंबर नहीं ऐड होता है? क्या हमें थ्योरी में केवल पास करना होगा या फिर हमें दोनों में पास करना होगा या फिर दोनों को मिलाकर पास करना होगा? ए टू जेड यहाँ पर मैं आप लोगों को बताऊंगा और साथ ही साथ बताने वाला हूँ कि Class 11 में हमारा फर्स्ट सेकंड थर्ड होता है या फिर नहीं होता है। तो आप लोग वीडियो पर कंप्लीट बने रहें और अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो चलिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पर कुछ मार्कशीट देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये हमारा एक मार्कशीट है। यहाँ पर देखिए रिजल्ट में लिखा हुआ है मार्जिनल। क्या लिखा हुआ है? मार्जिनल। देखिए मार्जिनल माने होता है फेल। क्या होता है मार्जिनल? मतलब फेल। मतलब ये जो बच्चा है भाई ये फेल हो चुका है। आप लोग यहाँ पर इसके नंबर को देख सकते हैं कि किस सब्जेक्ट में ये कितना नंबर लेकर आया है। जैसे अगर मैं इंग्लिश का बात करूं तो 50 में से ये लेकर आया है 30 नंबर, हिंदी में लेकर आया है 50 में से 33 नंबर, हिस्ट्री में लेकर आया है 50 में से 24 नंबर, पॉलिटिकल साइंस में लेकर आया है 50 में से 12 नंबर, इकोनॉमिक्स में लेकर आया है 50 में से 12 नंबर। टोटल इसका हो रहा है 111 नंबर और ये बच्चा मार्जिनल यानी कि फेल हो चुका है। तो भाई बच्चा फेल कैसे होता है, क्यों होता है, कितना नंबर लाने से फेल होता है, इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। आप लोग वीडियो को एकदम पूरा देखिए तब आपको अच्छे तरीके से समझ में आएगा। आगे देखिए यहाँ पर मैं आपको और एक तो यहाँ पर दिखा देता हूँ, देख लीजिए ये भी हमारे पास एक रिजल्ट है। और देखिए आप चाहे कोई से भी स्ट्रीम से हो, आर्ट्स से हो, साइंस से हो या फिर कॉमर्स से हो, कोई दिक्कत नहीं है, सबके लिए सेम टू सेम फंडा है। जैसे ये जो बच्चा है देखो भाई यहाँ पर इंग्लिश में 50 में से 30 नंबर लेकर आया है, हिंदी में 50 में से 31 नंबर लेकर आया है, पॉलिटिकल साइंस में 50 में से 26 नंबर लेकर आया है, हिस्ट्री में 50 में से 32 नंबर लेकर आया है, इकोनॉमिक्स में 50 में से 27 नंबर लेकर आया है। यानी टोटल ये लेकर आया है 146 नंबर, टोटल 146 नंबर लेकर आया है। यानी ये बच्चा प्रमोटेड है। प्रमोटेड माने होता है पास, मतलब ये इलेवेंथ में पास हो गया है, अब ये ट्वेल्थ जा सकता है। ठीक है, प्रमोटेड मतलब यही होता है कि इलेवेंथ में पास कर गया है, अब ये बच्चा ट्वेल्थ जा सकता है। और जैसे कि अगर इस प्रकार से मार्जिनल लिखा रहेगा तो इसका मतलब ये फेल हो गया है, ये फेल हो गया मतलब ये Class 11 में है तो ये Class 11 में ही रहेगा, आगे नहीं बढ़ पाएगा। बात क्लियर हो गया। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। आगे देख लीजिए आप लोग अच्छे तरीके से। यहाँ पर मैं आपको एक एक करके समझाता हूँ कि आप लोगों को यहाँ पर पास होने के लिए किस प्रकार का क्या फंडा है, कितना नंबर लाना पड़ेगा, ए टू जेड हम लोग देखेंगे। देखो भाई आप लोगों का जो Class 11 है ना, आप लोगों का जो Class 11 है इसमें टोटल मिलाकर जैसे आप लोगों का 5 ठो विषय है, टोटल के ठो विषय है, 5 ठो विषय है। देखिए मैं बार बार बोल रहा हूँ, चाहे आप आर्ट्स से हो, चाहे आप साइंस से हो, चाहे आप कॉमर्स से हो, सबका सेम टू सेम एक ही फंडा है।
बात क्लियर हो रहा है? चलो भाई बहुत बढ़िया है। जो आपका क्लास इलेवेंथ है ना, इसमें मान के चलिए अगर आपके पास टोटल पांच ठो विषय है, आपने टोटल पांच विषय लेकर रखा है, तो भाई आपको यहाँ पर अगर मान के चलिए अगर आप पांच विषय में से पांचों विषय में पास है तब तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर मान के चलिए कि अगर आप एक विषय में अगर आप फेल भी हो जाते हैं ना, अगर आप एक विषय में फेल भी हो जाते हैं तब भी कोई दिक्कत नहीं है, तब भी कोई दिक्कत नहीं है। मतलब ये जो पांच विषय है, पांच विषय में से आप लोगों को चार विषय में पास करना एकदम जरूरी है। मतलब चार विषय में पास करना एकदम कंपलसरी है। अगर आप एक विषय में फेल भी हो जाते हैं तब भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आप दो विषय में फेल हो जाते हैं, लेकिन अगर आप दो विषय में फेल हो जाते हैं तो भाई पूरा पूरी फेल हो जाइएगा, आप पूरा पूरी फेल हो जाइएगा। लेकिन अगर आप एक विषय में फेल होते हैं तब भी कोई दिक्कत नहीं है, तब भी आप लोग पास हो जाएंगे। जैसे यहाँ पर हमारा पांच ठो विषय है, देख लीजिए, तो पांच में से आप लोगों को चार विषय में पास करना पड़ेगा, चाहे आप कोई से भी चार में पास करिए। जैसे आप मान लीजिए आप इंग्लिश में फेल हो गए, Hindi, political science, history, economics में पास है तो आप भाई पास हो जाएंगे। अगर मान के चलिए कि आप अगर हिंदी में फेल हो गए, बाद बाकी आप सब में पास है, तब भी आप पास हो जाएंगे। मतलब पांच में से, पांच विषय में से, पांच विषय में से अगर आप एक विषय में अगर आप फेल भी हो जाते हैं तब भी कोई दिक्कत नहीं है, तब भी आप लोग पास हो जाएंगे। लेकिन अगर आप लोग एक से अधिक विषय में अगर आप लोग फेल होते हैं तो भाई आप लोग फेल हो जाएंगे। मतलब पांच विषय में से, देखो ये पांच विषय जो है ना हमारा, पांच विषय में से हमें चार विषय में पास करना पड़ेगा, चार विषय में पास करना पड़ेगा। ये तो हुआ पहला फंडा। पहला फंडा आप लोग अच्छे तरीके से समझ गए हैं। आगे चलिए मैं आप लोगों को दूसरा फंडा समझाता हूँ। दूसरा फंडा देखिए, यहाँ पर ये जो आप लोग विषय देख पा रहे हैं ना, चाहे कोई सा भी हो, चाहे हमारा आर्ट्स का हो, चाहे हमारा साइंस का हो, ठीक है, चाहे हमारा साइंस का हो, चाहे हमारा कॉमर्स का हो, किसी का भी हो, आर्ट्स साइंस कॉमर्स किसी का भी हो, हर एक का एक ही फंडा है, एक ही नियम है। देखिए भाई यहाँ पर, यहाँ पर क्या करना होगा, यहाँ पर हर एक विषय में, हर एक सब्जेक्ट में आप लोगों को सत्रह नंबर करके लाना पड़ेगा। हर एक विषय में आपको कितना नंबर करके लाना पड़ेगा पास होने के लिए, तो पास होने के लिए हर एक विषय में आप लोगों को सत्रह नंबर करके लाना पड़ेगा। जैसे इंग्लिश है तो इसमें अगर आप सत्रह नंबर लेकर आते हैं तो आप लोग पास हो जाएंगे। हिंदी है, इसमें भी अगर आप सत्रह नंबर लेकर आते हैं तो पास हो जाएंगे। पॉलिटिकल साइंस है, इसमें भी आपको सत्रह नंबर लाना पड़ेगा। हिस्ट्री में भी आप लोगों को सत्रह नंबर लाना पड़ेगा। इकोनॉमिक्स में भी आप लोगों को सत्रह नंबर लाना पड़ेगा। यानी पास होने के लिए आप लोगों को हर एक विषय में सत्रह नंबर करके लाना एकदम अनिवार्य है। अगर सत्रह नंबर से ज्यादा आता है तब भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कम से कम तो आप लोगों को सत्रह नंबर लाना ही पड़ेगा। बात खोपड़ी में घुस रहा है, चाहे आपका मैथ हो, केमिस्ट्री हो, फिजिक्स हो, बिजनेस स्टडीज हो, ठीक है, या फिर कोई सा भी सब्जेक्ट हो, कोई सा भी सब्जेक्ट हो, आपको हर एक विषय में, हर एक सब्जेक्ट में पास होने के लिए सत्रह नंबर लेकर आना है। अगर आप लोग सत्रह नंबर लेकर आते हैं तो भाई आप लोग पास है, नहीं तो आप लोग फेल हो जाएंगे। अब देखिए आपके मन में एक यहाँ पर क्वेश्चन उठेगा। क्या क्वेश्चन उठेगा कि सर हमारा जो एमसीक्यू वाला जो परीक्षा हुआ था, ऑब्जेक्टिव वाला जो परीक्षा हुआ था, हर एक विषय में हमारा 40-40 नंबर का हुआ था, हर एक विषय में 40-40 नंबर का हुआ था और 10-10 नंबर हमें या तो स्कूल की तरफ से या फिर कॉलेज की तरफ से दिया जाएगा। तो क्या सर हमें दोनों को मिलाकर 17 नंबर लाना है या फिर केवल और केवल हमें ये जो 40 नंबर का हुआ था इसमें 17 नंबर लाना है? ये बहुत ही बड़ी बात है, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, इसको आपको अच्छे तरीके से समझना पड़ेगा। जाहिर सी बात है ना सर कि जो 40 नंबर का आपका जो परीक्षा हुआ था इसमें आपको 17 नंबर लाना पड़ेगा या फिर दोनों को मिलाकर आप लोगों को 17 नंबर लाना पड़ेगा। तो ये चीज मैं आप लोगों को समझाता हूं कि आखिर में ये क्या फंडा है। तो भाई इसको एकदम अच्छे तरीके से समझो। यहाँ पर देखो, जैसे हमारा कोई सा भी सब्जेक्ट हो, चाहे कोई सा भी स्ट्रीम से हो, सब्जेक्ट नंबर 1 हो गया, सब्जेक्ट नंबर 2 हो गया, सब्जेक्ट नंबर 3 हो गया, सब्जेक्ट नंबर 4 हो गया, सब्जेक्ट नंबर 5 हो गया, 40 नंबर करके करके हमारा हर एक विषय का क्या हुआ था, ऑब्जेक्टिव वाला परीक्षा हुआ था। ऑब्जेक्टिव परीक्षा हुआ था ना, जिसमें हम लोग गोल गोल कर रहे थे, 40-40 नंबर का हुआ था। और आप लोगों का या तो प्रैक्टिकल होगा या फिर इंटरनल असेसमेंट होगा, जो कि आपके स्कूल की तरफ से या फिर आपके कॉलेज की तरफ से दिया जाएगा। कितना नंबर कर करके, तो 10-10 नंबर करके दिया जाएगा। और मैंने आप लोगों को अभी क्या बताया कि आप लोगों को पास होने के लिए हर एक विषय में कितना नंबर लाना पड़ेगा, 17 नंबर लाना पड़ेगा। तो भाई ध्यान से सुनो, ये जो 40 नंबर है जो कि आपका ऑब्जेक्टिव वाला हुआ था और ये जो आपका 10 नंबर है, ये दोनों को मिलाकर आप लोगों को 17 नंबर लाना पड़ेगा। दोनों को मिलाकर आपको 17 नंबर लाना पड़ेगा। ऐसा नहीं है किसी में केवल आपको 17 नंबर नहीं लाना है, बल्कि आपको दोनों को मिलाकर 17 नंबर लाना है। देखिए यहाँ पर मैं आपको एक एग्जाम्पल के तौर पर बता देता हूँ। जैसे मान के चलिए आपने फिजिक्स का एग्जाम दिया, फिजिक्स का आपने एग्जाम दिया तो आपका देखिए 40 नंबर का आपने गोल गोल वाला एग्जाम दिया था और 10 नंबर आपकी स्कूल की तरफ से या फिर कॉलेज की तरफ से दिया जाएगा। अब ये जो 10 नंबर वाला है इसमें मान के चलिए कि आपको 7 नंबर मिला, इसमें आपको कितना नंबर मिला, 7 नंबर दिया। ये 10 नंबर में से आपको 7 नंबर दिया। और ये जो 40 नंबर का परीक्षा हुआ था इसमें आपने लेकर आया मान के चलिए 11 नंबर, इसमें आप कितना नंबर लेकर आए, 11 नंबर। तो इधर आया आपका 11 नंबर, इधर आया आपका 7 नंबर, तो 11 और 7 कितना हो गया टोटल, ये 18 हो गया, 18 हुआ। मतलब देखिए पास होने के लिए हमें लाना था 17 नंबर, आप लेकर आए 18 नंबर, कोई दिक्कत नहीं, आप लोग पास हो जाएंगे। तो इस प्रकार से आप लोगों का नंबर कैलकुलेट होगा। जैसे मान के चलिए आपका हिस्ट्री का एग्जाम हुआ था, हिस्ट्री, ठीक है, 40 नंबर का आपने गोल गोल वाला दिया था, 10 नंबर आपकी स्कूल की तरफ से या फिर कॉलेज की तरफ से दिया जाएगा। अब ये जो 10 नंबर है, इस 10 नंबर में आपने लेकर आ गया मान के चलिए 8 नंबर, ये 10 में से आपको स्कूल की तरफ से 8 नंबर मिल गया। अब ये जो 40 नंबर है ना, ये जो 40 नंबर है, इसमें से मान के चलिए कि अगर आपने मात्र 9 ही नंबर लेकर आया तो 9 नंबर और ये 8 नंबर टोटल कितना हो जाएगा, 17 नंबर, बस आप पास हो जाएंगे। मतलब इस प्रकार से होगा। ये जो 40-40 आपका जो परीक्षा हुआ था ये भी जोड़ा जाएगा और ये जो आपके स्कूल की तरफ से कॉलेज की तरफ से ये जो 10-10 दिया जाएगा ये भी जोड़ा जाएगा और दोनों को जोड़ने के बाद आप लोगों का देखा जाएगा कि अगर आपका 17 नंबर आ रहा है तो आप लोग पास है और अगर आपका 17 नंबर नहीं आ रहा है तो आप लोग फेल है। बस यही फंडा है, इसी प्रकार से आप लोगों का रिजल्ट बनेगा। कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप लोग अच्छे तरीके से समझ गए हैं। और एक चीज मैं यहाँ पर आप लोगों को बता देता हूँ, देखिए क्लास इलेवेंथ में हमारा केवल क्या होता है, या तो हमारा पास होगा या फिर हमारा फेल होगा, यानी या तो हमारा प्रमोटेड लिखा रहेगा या फिर मार्जिनल लिखा रहेगा। इसमें ना तो हमारा फर्स्ट लिखा रहता है, ना ही हमारा सेकंड लिखा रहता है और ना ही हमारा थर्ड लिखा रहता है। मतलब फर्स्ट सेकंड थर्ड कुछ भी नहीं रहता है, बस आपका पास या फिर फेल होगा।
अगर आप दोनों को मिलाकर अगर आप लोग सत्रह नंबर लाते हैं तो आप लोग पास है, और अगर आप लोग सत्रह नंबर से कम लाते हैं तो आप लोग फेल है। जैसे यहाँ पर मैंने इस मार्कशीट को आप लोगों को जो दिखाया था, देखो भाई यहाँ पर ये बारह नंबर और ये बारह नंबर लेकर आया है, दो विषय में फेल है, इसलिए पूरी तरीके से फेल हो गया, पूरी तरीके से ये मार्जिनल में आ गया। अगर एक विषय में ऐसा होता तो ये पास हो जाता। और देखो ये जो दो विषय है इसमें सत्रह नंबर से कम है, सत्रह नंबर से कम है, इसलिए भाई ये क्या हो गया, फेल हो गया, ये मार्जिनल में आ गया। इसके बाद अगर मैं इसके रिजल्ट का बात करूं तो हर एक सब्जेक्ट में क्या सत्रह नंबर से ज्यादा है, आप लोग देख लीजिए, इसलिए क्या हो गया, प्रमोटेड हो गया, यानी कि पास हो गया। तो इसी प्रकार से हमारा कंप्लीट फंडा है जो कि क्लास इलेवेंथ का हमारा रिजल्ट बनता है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, जितना हो सके वीडियो को शेयर करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।